हेलो एविवन आज मैं आपके पास रिस्ता लेकर के आँए सरकारी करमचारी का रिस्ता ये मैडम सरकारी होस्पिटल में कारेगत है और इनका ये कहना है कि मेरे को ऐसा पती चाहिए जो मेरे काम को समझें क्योंकि आपको भी पता है कि अगर कोई सरकारी होस्पिटल में काम कर रहा है या कर रही है उसको कभी भी डूटी पे बुला लिया जाता है किसी भी वक उसको डूटी देनी पड़ती है तो ये बाद में प्रॉब्लम ना हो कि आप स्रीफ और स्रीफ अपने होस्पिटल को दरजा दे रही हो मेरी जीवन में आप टाइम नहीं दे पाज़ें मैडम ने पहले ही साफ साफ क्लियर कर दिया है कि सामने वाला लड़का कम कमा।μέंगा ही जादा उनको उनके पैसे से कोई मतलब नहीं हो लेकिन मैडम अपनी डूटी को ही अपना भगवान मानती हैं और वो किसी भी वक्त अपनी डूटी करने के लिए जा सकती हैं, इस से उनके होने वाले पती को कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए, ये बाते मैडम संधाना चाहती हैं अगर आप इन सारी कंडिशन पर खड़े उतर रहे हैं, अगर आपको लगता है कि आप इनके साथ शादी करके खुश रहेंगे, किसी भी टाइम कभी भी मैडम को बुलावा आ जाता है होस्पिटल से तुमको जाना पड़ जाता है, तो अगर आप इन सारी चीजों को अरजस्ट कर सकते हैं अपने लाइफ में तो ये रिस्ता आपके लिए बहुत ही खूब सूरत है, मैडम की एज हैं मातर 27 साल हाइट है 5.2 एंच और मैडम दीखने में भी बहुत अच्छी बिखती है, अगर आप इनके साथ अपने आने वाले जिन्दकी को जीना चाहते हैं, तो अभी अपना फोन उठाए नीचे देख नबर पे संपर्क करें, 17 साल पुरानी विश्वसनीय कंपनी के सा जोड़ करके अपना रजिस्ट्रेशन पोस्से चल से चल पूरा कराएं, मिलता हूं मैं आपके साथ नेक्स बिखने में किसी नेट और किसी ने रिस्ते के साथ तब तक चैंग चैबारत